चिलचिलाती गर्मी पड़ रही थी। एक दस साल की छोटी सी बच्ची शालू सड़क के किनारे कपड़े पर कुछ सब्जियां रखकर बेच रही थी। सब्जियां मुरझा न जाए इसलिए वो उन पर बार बार पानी डाल रही थी। तेज धूप से बचने के लिए उसने एक बड़े से कागज को अपने सर पर एक हाथ से रोक रखा था। जब इंसान पर जिम्मेदारियों का बोझ आता है तो छोटे छोटे कंधे उन जिम्मेदारियों का बोझ उठाने के लिए मजबूती से खड़े हो जाते हैं। शालू के साथ भी ऐसा ही था। उसके पिता का निधन कुछ समय पहले ही हुआ था और जब से उसके पिता गुजरे तब से उसकी माँ बेसुध हर समय बिस्तर पर पड़ी रहती। शालू अपनी माँ और अपने छोटे भाई को भी संभाल रही थी। एक औरत शालू के पास आकर सब्जी का रेट पूछती है। ये भिंडी और तोरी कैसे दी बेटा? और तुम अकेले यहाँ क्यों बैठी हो? कोई बड़ा नहीं है तुम्हारे साथ? भिंडी तोरी तीस रुपए किलो। अरे तुम तो बड़ी महंगी सब्जी दे रही हो। नहीं नहीं मेम साहब, सब्जी का यही रेट चल रहा है। सुबह से दोपहर हो गई है, बोहनी भी नहीं हुई है। अच्छा चलो मैं आपको पच्चीस रुपए लगा देती हूँ। बीस रुपए लगाओ। शालू के पास वो पहली ग्राहक थी और सुबह से वो ऐसे ही बैठी हुई थी। उसने बीस बीस रुपए में दोनों सब्जियां उस औरत को दे दी। वो औरत मन ही मन अपनी चालाकी पर खुश हो रही थी और शालू चालीस रुपए को हाथ में लेकर सोच रही थी, बाबा कितने अच्छे तरीके से सब्जी बेचते थे, अगर कोई सब्जी ना खरीदे मैं कितना डर जाती हूँ और रेट कम कर देती हूँ। हे भगवान, मेरी माँ को जल्दी से अच्छा कर दो ताकि वो सब कुछ संभाल ले। मैं अकेली नन्ही सी जान, मैं तो घबरा जाती हूँ। पूरे दिन में उसकी और कोई सब्जी नहीं बिकती। वो सारी सब्जियों को घर लाकर रख देती है। वो भिंडी को देखती है तो वो सूखने लगी थी। ये भिंडी तो सूख जाएगी कल तक, ऐसा करती हूँ मैं इसकी सब्जी बना लेती हूँ। तभी पड़ोस में रहने वाली शालू की चाची आती है। आ गई शालू, पिछली गली में भंडारा था, मैंने तुम लोगों के लिए भी खाना ले लिया। सोचा तू थकी हारी आई होगी। और अब तेरी माँ की तबीयत कैसी है? माँ तो वैसी ही है चाची, भगवान इनको जल्दी अच्छा कर दे।
दीदी दीदी, बहुत तेज भूख लगी है, पहले खाना खा लेते हैं।
चलो बेटा तुम लोग खाना खाओ, मैं आती जाती रहूंगी। हम्म। शालू सारी भिंडी एक तरफ रख देती है और चाची का लाया हुआ खाना प्लेट में निकाल कर अपनी माँ के पास लेकर जाती है। माँ उठो माँ, कुछ खा लो। कैसे खा लूं, मेरी तो दुनिया उजड़ गई है। माँ तू जल्दी से अच्छी हो जा। जब लोग आकर सब्जी खरीदते हैं और मैं डर के मारे दाम कम कर देती हूँ, मुझे तो कोई मुनाफा भी नहीं हो रहा। तेरे बाबा होते तो सब कुछ संभाल लेते।
पर माँ, बाबा तो नहीं है, तो क्या अब हम हमेशा ऐसे ही रहेंगे?
ये सुनकर शालू भी रोने लगती है और अपने छोटे भाई को गले लगा लेती है। अगले दिन सुबह शालू देखती है कि वो सारी भिंडी सूख गई है।
हे भगवान, ये तो बहुत बड़ा नुकसान हो गया। कमाई तो कुछ भी नहीं हुई, मैं और भिंडी कैसे खरीद कर लाऊंगी? ऐसा करती हूँ, आज भिंडी को छोड़ देती हूँ, बाकी सारी सब्जियां ले जाती हूँ। नन्ही सी शालू सारी सब्जियां अपने सर पर रखकर वापस उसी जगह पर कपड़ा बिछाकर उस पर लगा देती है और सब्जी खरीदने वालों का इंतजार करने लगती है। आज थोड़ी बहुत सब्जी उसकी बिक जाती है। शाम को जब वो घर आती है तो सूखी हुई भिंडी को देखती है। वो उसे उठाती है तो वो काफी कड़क हो रखी थी। वो भिंडी के बीज उसमें से निकाल लेती है और अपने भाई की मदद से उन्हें अपने आंगन में लगा लेती है।
दीदी, इसमें से तो फिर बहुत सारी भिंडी होंगी, फिर आपको मंडी से खरीद कर नहीं बेचनी पड़ेगी। हम अपने आंगन से ही भिंडी को तोड़ लिया करेंगे।
ओह मेरे छोटे भाई, तुम कितने नादान हो। तुम्हें तो ये भी नहीं पता कि अभी तो हमने बीज डाले हैं, इनमें से पहले पौधे निकलेंगे, फिर फूल निकलेंगे, फिर फल बनेंगे। पता है मेरे छोटे भाई, मैं बहुत परेशान रहती हूँ। अगर बाबा होते तो मैं आज स्कूल जा रही होती, सब्जी नहीं बेचती। पर मैं तुझसे वादा करती हूँ, मैं तुझे बहुत पढ़ाऊंगी, लिखाऊंगी, बड़ा आदमी बनाऊंगी। दो मासूम बच्चे अपनी आंखों में ढेर सारे सपने लिए उन भिंडी के बीजों को वहां पर लगा देते हैं। अगले दिन सुबह जब शालू सोकर उठती है तो आंगन में लहराते हुए भिंडी के पौधों को देखकर हैरान हो जाती है। माँ माँ, छोटू छोटू, देखो हमारे आंगन में भिंडी के पौधे निकल आए हैं और इन पर कितनी सारी भिंडी लगी हुई है।
दीदी, आप तो कल मुझसे कह रही थी कि पहले भिंडी से पौधे निकलेंगे, फिर फूल निकलेंगे, फिर भिंडी निकलेगी। अरे, इसमें तो एक ही रात में भिंडी लग गई है। ये तो कोई जादू हो गया है।
देखा शालू, तुम्हारे भाई ने बिल्कुल सही कहा, वो तो पहचान गया कि हम सब जादू से आई हैं। कैसे हो बच्चों, हम सब जादुई भिंडी हैं। भिंडी? जादुई भिंडी? सचमुच में तुम तो बोल भी रही हो। तुम लोग कहाँ से आई हो और यहाँ हमारे पास क्यों आई हो? अरे बाप रे बाप, इतने सारे सवाल एक साथ। देखो तुम्हारी माँ हमारी तरफ कैसे देख रही है। लगता है तुम्हारी माँ की तबीयत ठीक नहीं है।
हमारे बाबा नहीं है। जिस दिन बाबा गए उसी दिन से माँ बड़ी परेशान रहती है। अब तो ना पहले की तरह हमसे बातें करती है, ना हमारे लिए खाना बनाती है। सब कुछ दीदी ही करती है। अब तो पता नहीं हमारी माँ कब अच्छी होगी और कब हम उन्हें पहले की तरह देख पाएंगे।
आप सबका हमारे घर में स्वागत है जादुई भिंडी, और मैं अपनी माँ को लेकर अंदर जा रही हूँ। ये ज्यादा देर खड़ी नहीं रह सकती। रुको शालू, अब तुम्हें परेशान होने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है। तुम अपनी माँ से कहो कि यहाँ हमारे पास आकर खड़ी हो जाए।
शालू और शालू का भाई अपनी माँ के हाथ पकड़कर उन्हें भिंडी के पास ले आते हैं। जादुई भिंडी शालू की माँ के हाथ और शरीर पर अपने जादू के पानी के कुछ छींटे मारने लगती है। जैसे जैसे पानी के छींटे शालू की माँ के ऊपर गिरते हैं, शालू की माँ धीरे धीरे पहले जैसी होने लगती है और थोड़ी ही देर में वो बिल्कुल पहले जैसी हो जाती है। मेरे बच्चों, मुझे माफ करना, मेरी दिमागी हालत ठीक नहीं थी। <laughs> मैं हर समय उदास रहती थी और तुम्हारे भविष्य को लेकर चिंता में रहती थी, लेकिन अब अब मुझे अच्छा लग रहा है। मैं समझ गई हूँ कि अब मुझे तुम लोगों के लिए बहुत कुछ करना है। हम भी तुम्हारी मदद करेंगे। तुमने तो हमारी मदद कर दी, हमारी माँ को पहले जैसा अच्छा बना दिया। इससे बड़ी खुशी की बात और क्या हो सकती है। आज हम सब घर में ही अच्छा अच्छा खाना बनाकर खाएंगे। पहले की तरह हम लोग एक दूसरे के साथ पकड़म पकड़ाई खेलेंगे और कल से बच्चों तुम लोग स्कूल जाओगे। सच में माँ, इससे खुशी की बात तो कोई और हो ही नहीं सकती। पर माँ, तुम क्या काम करोगी? हम बताते हैं माँ को क्या काम करना चाहिए। तभी वहां पर ढेर सारी ताजी ताजी हरी हरी भिंडी आ जाती हैं। इतनी सारी भिंडी देखकर शालू, उसका भाई और माँ हैरान हो जाते हैं। सोच क्या रहे हो? इन सब भिंडी को तुम बेच देना और बाकी तो हम लोग बैठे ही हैं, कुछ भी कर लेंगे। जादुई भिंडी के आने से शालू, उसके भाई और माँ का जीवन पूरी तरह बदल जाता है। दोनों बहन भाई अब वापस स्कूल जाने लगे थे। उनकी माँ सुबह सारा काम खत्म करती और फिर भिंडी अपने घर के बाहर लेकर बैठ जाती और देखते ही देखते वो जल्दी से बिक भी जाती है। घर में जो कोई भी चीज की कमी होती, जादुई भिंडी की मदद से वो आ जाती है। अब उनके हालात पूरी तरह बदल चुके थे। पड़ोस में रहने वाली चाची भी हैरान थी कि सब कुछ अचानक कैसे बदल गया। एक दिन वो घर आती है। शालू की माँ, ओ शालू की माँ, तुम्हें ठीक देखकर मुझे बहुत अच्छा लग रहा है, लेकिन मुझे एक बात समझ में नहीं आ रही, अचानक से सब कुछ इतना कैसे बदल गया? ये सब कुछ मेरी शालू की वजह से हुआ है। उसे कहीं से जादुई भिंडी मिल गई और जादुई भिंडी ने हम लोगों की काया पलट दी। क्या कहा तुमने? जादुई भिंडी? मुझे भी तो दिखाओ कैसी होती है जादुई भिंडी। शालू की माँ उसको लेकर आंगन में जाती है। वहां पर आठ दस भिंडी के पौधे लगे हुए थे, लेकिन उन पर ढेर सारी भिंडी लगी हुई थी। <laughs> ये तो सामान्य सी भिंडी है, तुम तो कह रही थी तुम्हारे आंगन में जादुई भिंडी है। हम ही जादुई भिंडी हैं और हम ये भी जानते हैं कि तुमने इन लोगों की बहुत मदद की है। तुम्हारा बहुत बहुत शुक्रिया। ये कहकर जादुई भिंडी एक सोने का सिक्का उसके हाथ पर रख देती है। मैंने बुरे वक्त में इन लोगों का साथ दिया, तभी मुझे उसका इनाम मिला है। मैं बहुत खुश हूँ। इन्होंने बहुत बुरे दिन देखे हैं। तुम इनकी मदद करती रहना जादुई भिंडी।
चाची के मन में किसी भी प्रकार का लालच ना देखकर जादुई भिंडी बहुत खुश होती है और दो और अशर्फी उसे इनाम के तौर पर देती है। वो खुशी खुशी वहां से चली जाती है। अब शालू और उसके परिवार की सभी जरूरतें जादुई भिंडी पूरा करने लगती है। देखते ही देखते समय बीतने लगता है। दोनों बच्चे बड़े हो जाते हैं। शालू की शादी का समय आ जाता है और उसके भाई की एक अच्छी जगह नौकरी लग जाती है। एक दिन शालू जादुई भिंडी के पास जाती है। मैं जब छोटी थी, मुझे नहीं पता कहाँ से और कैसे तुम लोग मेरे पास आए और तुमने हम लोगों का जीवन बिल्कुल बदल दिया। मैं तुम लोगों से बहुत प्यार करती हूँ और तुम्हें दिल से धन्यवाद देती हूँ। तुम्हारा प्यार देखकर हम लोग तुम्हारे पास खुद ही चले आए और इतने सालों से हम देख रहे हैं कि तुम लोगों ने कभी भी हम लोगों का गलत फायदा नहीं उठाया, इसीलिए तो हम तुम लोगों के साथ हैं। आगे भी इसी तरह मेरी माँ और भाई का ख्याल रखना। शादी के बाद मुझे तो दूसरे घर जाना है। हम जानते हैं कि तुम्हें एक अच्छा परिवार मिल गया है, लेकिन शालू भूलना मत कि हम भी तुम्हारा परिवार हैं। अब हम कभी तुम्हें अकेला नहीं छोड़ेंगी। उसके बाद शालू की शादी धूमधाम से हो जाती है। जादुई भिंडी आज भी उसके परिवार का उसी तरह ख्याल रखती है।